तो आज पर हम लगए एक इंफोर्मेलिटी वीडियो के साथ आज आपके साथ तो आज वीडियो है वो है रिलेटेट टू अन इंडेक्स जैसा कि हमने एक आपके सोट्स में भी हमारे वीडियो में सोट्स में हमने कोशन पुचाता आप से कि इंडेक्स क्या होता है पहले इस चीज पो समझ ने की कोशिस करते हैं कि इंडेक्स क्या होता है तो index को समझने के लिए सबसे पहले हैं आपने books पर जाएंगे किसी भी बुक को आप उठाते हैं सबसे पहले उसके लिखा होता है पहले चेप्टर में क्या है second chapter में क्या है third chapter में क्या है और सारी details होती है वो ही है index अब उस चीज को है कि हम लोग एक आसान से बासा में समझने की कोसिस करें तो मान की सबते हैं कि को एलेक्शन आने वाला है और हमने क्या किया एलेक्शन के लिए प्री पोल या एक्जिट पोल लेने की कोसिस करी अब इंडिया की जो जन सब्सक्राइब क्या अशरू से लिए उस बेसिस पे हम क्या करते हैं एक्जिट पोल हम लोग एक्जिट पोल लिकालते हैं कि 75% इस पार्टी को आ रहा है 25% इस पार्टी को आ रहा है ठीक है और इस बेसिस पे हम लोग एक्जिट पोल दिखा देते हैं बट जरूरी है कि यह एक सही होगा यह नहीं यह बिल्कुल सही भी हो सकता है और नहीं भी हो तो हम क्या करते है किसी क्लास के कुछ बज्चों को इकटा करते हैं हैं उसके बेशिप करते हैं काच्छा स्कूल का प्रवेस है हो ऐसा है तो index चीज्ज है यादि बहुत सारे इंडेक्स हैं हमारे पास हमने अलग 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 बेसी स्ट बना रखें तो उसी की जो सबसे पहला इंडेक्स है वो कौन सा है अब सेंसेक्स के अंदर जो चीजें है वो क्या है तो सेंसेक्स के अंदर जो टोटल नंबर ओफ कंपनीज होती है जो सेंसेक्स का नंबर ओफ कंपनीज के दिन लोग बात करें तो इसके अंदर कितनी कंपनीज होती है इसके अंदर तीस कंपनी होती है इतनी कंपनी होती है, 30, 30 कंपनी होती है इसके अंदर, अब यह 30 कंपनी कौन सी होती है, क्या मेरी फैवरेट कंपनी होती है, 30, नहीं, एडिसी की फैवरेट कंपनी होती है, 30, नहीं, यह क्या होती है, परफॉरमेंस के बेसिस पे यह 30 कंपनी चुनी जाती है, अब यह 30 कंपन क्या है वो free floor capitalization यदि हम लोग free floor capitalization को समझने की कोशिस करें तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा क्या capitalization को capitalization क्या होता है capitalization होता है total number of total number of sales multiplied by current market price of the sales ठीक है तो यदि किसी company के हम मानके चलते हैं कि 100 sales है market में और अभी उसका price चल रहा है 50 तो इसका capitalization कितना हो गया 5000 यह हो गया capitalization अब बात आती है कि capitalization से तो में मतलब नहीं किसी से मतलब है free floor capitalization से तो free floor capitalization क्या होता है यदि total capital में से हम owners के capital को minus कर दे हैंने कि मानके चलते हैं जैसे 100 sales है इसमें से 30 sales जो है 30 sales किसके पास है 30 sales owners के पास है और तो 70 sales public के पास है ठीक है यह owner के पास है और यह public के पास है तो यहां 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 free floor capitalization की बात कर नहीं होगी को क्या करेंगे 70 को multiply करें 50 से जो की public के पास है यानि 70 to 50 यानि 3500 3500 का जो है यह क्या है free floor capitalization है तो free floor capitalization के basis पे जो top companies होती है उनको हम लोग क्या करते हैं sensex के अंदर सामिल करते हैं तो यह अभी की बात करें current market की बात करें तो जो तीस company है उसमें top 5 के इंड़ बात कर लेते हैं समझने की कोस्त करते हैं top 5 जो company है वो कौन सी company है sensex के अंदर क्योंकि यह companies होती है greatest wise होती है एक number पे जो होगा उसका सबसे ज्यादा rate होगा ठीक है यादी सबसे ज्यादा और नहींत अपूर्ण होगा वो sensex के अंदर यादी second वाले की बात पर तो उससे कम होगा ठीक है यादी third वाले की बात पर तो उससे कम होगा और सबसे कम होगा 5 वाला और उसके नीचे उसी क्रम में घरता जाएगा तो पहले नंबर पर जो कमपनी आती है वो कौन से आती है Reliance, Reliance प्रीफिट कैपिलेशन के मामले में पहले नंबर पर है तो Reliance वो सबसे प्रतम पर रटका गया है sensex के अंदर यादी उसके बाद दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पर कौन सा है HDFC बैंक, HDFC बै वो किसका है HDFC बैंक का है, यादी तीसरे नंबर पर हम लोग बात करें तो तीसरे नंबर पर हमारी यो कमपनी है, वो कमपनी कौन सी है, वो है Infosys, IT की बड़ी कमपनी है Infosys, यह तीसरे नंबर पर रखे गया है sensex के अंदर, यादी चौधे नंबर की बात करें तो HDFC, Housing Development Finance Corporation बैंक में है, यह HDFC बैंक में है, यह HDFC बैंक में है, यह तीसरे नंबर पर बात करें हम लोग तो काउन से अपनी रखे गया है, यह तो यह top 5 कमपनी है, जो कि sensex के अंदर अभी highest wages रखती है, अब इसके कुछ बात करते हैं हम लोग, हिस्ट्री की, यादी इसके हिस्ट्री क के अंदर, 1992 के अंदर एक scam आया था, घरसद मेंता का scam आया था, ठीक है, इस scam के बाद इसमें एक बखुट बड़ी इरावाट देखने को मिले थी, लगबख कितनी, 12.7% की इरावाट देखने को मिले थी, जो कि एक बखुट ही बड़ी इरावाट मानी जा सकती है, उसके ब कि लोग आगे चलें और 2000 की बात करें तो 2000 यदि येर की बात करें हम लोग, 2000 स्टाटिंग यानी जैन 2000 की बात करें तो यहाँ पर जो इसका प्राइस ना लगवख लगवख कितना था, सेंसेट का प्राइस 5000 के राउंड था, और अभी चलते चलते सफर करते हुए हम लोग है, 2021 में, और 2021 का भी चल रहा है, अक्टूबर और अभी जो मार्केट प्राइस है, इसका वो कितना है, 61,000 ग्रॉस कर चुका है, एक्जाट यदि बात करें हम लोग, तो 61,300 हो चुका है ये, तो 5000 से सफर करते हुए, ये कहां आ गया है, 16,300 के आ गया है, ये कुछ इसका सफ पर नामा तर इस्ट्री थी, यदि बात करें हम लोग, यदि ओवर ओल की, यदि हम लोग, 1986 से, 2021 की बात करें, 2021 की बात करें, तो इसके अंतर ये, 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 बैसे रिटरॉन देखा जाए, लगवग, लगवग, कितने परसंट का रिटरॉन देता है, एनुली, एप्रॉक्स जो होती है, वो वेटेस वाइस वाल्यू रखती है अपना, अभी टॉप की कंपनी को है इसके अंदर, और इसकी हिस्टी कुछ हमने देखी, तो ये सेंसेक्स के बारे में बेसिक डिटेल था, तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करेंगे, यदि वीडियो अच्छा